Welcome back दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक तमिल मूवी को लेकर आया हूँ जिसका नाम है irudhi pakkam, जिसका मतलब है लास्ट पेज या लास्ट चैप्टर। उसी तरह एक सस्पेंस मिस्ट्री मूवी है। सच में मूवी की कहानी बहुत ही अजीबोगरीब है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के let's start. और उससे पहले लुटा दो प्यार, फॉलो इंस्टाग्राम। मूवी की शुरुआत में ही एक लड़की को दिखाया जाता है, इसका नाम है इयाल। और एक्चुअली इस लड़की का नाम हमको बाद में पता चलता है। फिलहाल इयाल अपने किसी फ्रेंड को व्हाट्सएप वॉइस मैसेज सेंड करती है। आसपास की हादसाओं को देखकर मुझे बहुत डर लग रहा है। मैंने तो ये एक्सपेक्टेड ही नहीं किया था और ये लोग मुझे शांति से जीने नहीं देंगे। मेरी ये बातें किससे शेयर करूं ये भी मुझे नहीं पता, इसलिए मैं तुमसे शेयर कर रही हूँ। उसके बाद सीन बहुत साल पीछे जाता है। जब ईएल छोटी बच्ची थी तो एक आश्रम में थी। उस वक्त ईएल की एक फ्रेंड आकर ईएल से ये कहने लगती है कि फादर के पास से 5000 रुपये गायब है। पुलिस आकर वॉचमैन को पुलिस स्टेशन ले गई। उसके बाद सीन प्रेजेंट पर शिफ्ट होता है। अपनी नींद से जागने के बाद ईएल फ्रेशअप वगैरह होकर बाहर जाती है, शायद ऑफिस। बाहर जाकर तकरीबन 4:30 बजे वापस अपने घर आती है और रेस्ट लेने के लिए सोफे पर बैठकर अपनी आंख बंद करती है। सीन दोबारा फ्लैशबैक में जाता है, ईएल का बचपन। एक दिन ईएल और उसकी फ्रेंड जब पढ़ाई कर रहे होते हैं, ईएल अपने फ्रेंड से कहने लगती है, हे तुमने दीपा के बहन के बॉयफ्रेंड को देखा, बहुत ही अच्छा है ना वो, I like him. क्या तुम मुझे उस लड़के का फोन नंबर ला के दे सकती हो? उसकी फ्रेंड कहने लगती है कि उसका फोन नंबर नहीं है और वैसे भी वो हमसे साल साल बड़ा है, बड़ा भाई लगता है। तभी ईएल के घर की घंटी बजती है। अशोक नाम का एक बंदा ईएल के दरवाजे के पास होता है। एक्चुअली अशोक बगल वाले घर वालों के लिए आया था, लेकिन वो लोग तो कहीं बाहर गए होते हैं। सो थोड़ी देर वेट करने के लिए अशोक ईएल के घर में रुकने की विश करता है। ईएल इसको अपने घर के अंदर लाती है। थोड़ी देर बाद अशोक ईएल को पानी पूछता है पीने के लिए। जब ईएल पानी लेकर वापस हॉल में आती है, अशोक एक रस्सी की मदद से ईएल के गले में फांसी डालकर उसे मार देता है। खैर दूसरे सीन में एक पुलिस ऑफिसर का इंट्रोडक्शन होता है, इसका नाम है कुमार। अब कुमार के पर्सनल लाइफ के बारे में बात करें तो इसकी ऑलरेडी शादी हो चुकी होती है, इसकी एक बेटी होती है। तभी कुमार को ये इन्फॉर्मेशन मिलती है कि किसी जगह पर किसी लड़की की हत्या हो गई है। कुमार फौरन रेडी शेडी होकर ईएल के घर जाता है। वहाँ पर ईएल की लाश होती है। खैर उसी क्राइम स्पॉट पर एक नई लड़की होती है जिसका नाम होता है जेनिफर। एक्चुअली जेनिफर एक बंदे के रिकमेंडेशन से पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन किया है। कुमार अपने कांस्टेबल से मरने वाले के बारे में पूछने लगता है, लेकिन जेनिफर ऑलरेडी ईएल के बारे में सब कुछ पता कर चुकी होती है। कुमार को बताने लगती है कि इसका नाम है ईएल, इसकी एज है 26, ये एक ऑर्फन है, उसी तरह एक बुक राइटर भी है। इसके कोई ज्यादा फ्रेंड्स नहीं, उसी तरह दुश्मन भी नहीं। खैर उसी क्राइम स्पॉट पर मिथुन नाम का एक बंदा होता है। इसी ने पहली बार ईएल की लाश देखी और एक्चुअली मिथुन ईएल का बॉयफ्रेंड है। एक्चुअली बॉयफ्रेंड नहीं, ये दोनों लिव इन रिलेशनशिप में होते हैं। मिथुन सिर्फ रात में ही ईएल के घर आता है क्योंकि दिन में ईएल को बुक लिखने का काम होता है। इस तरह से मिथुन कुमार को ये बातें बताता रहता है और उसी तरह मिथुन अपने पर्सनल लाइफ के बारे में बताता है।
कि इसका घर कहाँ पर है, इसकी माँ कहाँ पर है, इसका फादर कौन है। उसके बाद कुमार नीचे आकर वॉचमैन से और कुछ पूछताछ करने लगता है कि कल रात कौन कौन इस अपार्टमेंट में आया था। इसी बातों ही बातों में जेनिफर कुमार को कॉल करके ये बताने लगती है, sir we got the killer. ये सुनकर कुमार शॉक में रह जाता है। कुमार फौरन पुलिस स्टेशन जाता है और तब तक अशोक पुलिस स्टेशन में होता है, अपने आप को सरेंडर कर लेता है। कुमार अशोक से पूछने लगता है कि तुमने उस लड़की को क्यों मारा। अशोक अपनी कहानी को बताने लगता है कि अशोक सीधा साधा छोटे फैमिली वाला इंसान है। रिसेंटली अशोक को ये बात पता चली कि इसकी बेटी को ब्रेन ट्यूमर है, लेवल 2, ऑपरेशन के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। अशोक अपने फ्रेंड्स रिश्तेदार को कॉल करने लगा, लेकिन किसी ने भी इसको उतना पैसे नहीं दिया। तभी अशोक को एक पार्सल आता है, कुरियर आता है। उस कुरियर में एक किताब होती है, उस किताब के अंदर बहुत सारा पैसा होता है और उसी तरह एक लेटर भी। और उस लेटर में ये लिखा होता है कि अगर तुमने इस लड़की को मार दिया तो मैं बचे कुचे पैसे भी तुमको दे दूंगा, तुम अपने बेटी का ऑपरेशन करवा लो, तुम्हारी बेटी बच सकती है। अब अशोक तो सीरियल किलर नहीं, वो बहुत सोचने लगता है कि ये काम करे या ना करे, लेकिन फाइनली अशोक अपने बेटी के लिए ये काम कर देता है। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अशोक को किसने भेजा। उसके बाद कुमार, जेनिफर, कांस्टेबल मिथुन ये चारों मॉर्चुरी रूम में आते हैं, क्योंकि उस वक्त यल का पोस्टमार्टम चल रहा होता है। उसी वक्त मिथुन की एक और गर्लफ्रेंड, इसका नाम होता है याशनी, वो मिथुन को कॉल करती है। मिथुन उसको वेट करने के लिए कहता है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर रियल का पोस्टमार्टम करके बाहर आता है और कुमार से कहने लगता है कि लड़की की हत्या गला दबाने की वजह से हुई। कुमार पूछने लगता है क्या कोई रेप वगैरह का चांसेस थे? डॉक्टर कहने लगता है नहीं, लड़की का RAP तो नहीं हुआ, लेकिन उसके प्राइवेट पार्ट्स पर कुछ जख्म है। कुमार यही बात मिथुन को पूछने लगता है। मिथुन कुमार से कहने लगता है अरे सर, हम दोनों एक ही साथ जिंदगी गुजार रहे थे, ऑफ कोर्स सेक्स तो कॉमन है, वैसे भी आप मेरे ऊपर टाइम बर्बाद कर रहे हो, आप प्रशांत से जाके पूछिए। ये सुनने के बाद पुलिस वाले फौरन प्रशांत के घर जाते हैं, लेकिन वहाँ पर प्रशांत नहीं होता, प्रशांत कोचिन गया होता है और वो भी विघ्नेश के साथ। कुमार विघ्नेश का फोन नंबर लेकर विघ्नेश को कॉल करता है और पूछने लगता है क्या प्रशांत तुम्हारे साथ है? विघ्नेश कहने लगता है हाँ सर, हम दोनों कुछ काम से कोचिन आए हैं। कुमार कहने लगता है तुम फौरन प्रशांत को फोन दो। विघ्नेश कहने लगता है एक्चुअली सर मैं नीचे हूँ, ऊपर जाने में थोड़ा टाइम लगेगा, मैं जाके देता हूँ। तो विघ्नेश उसी तरह से प्रशांत को फोन देता है। कुमार प्रशांत को येल के बारे में बताते हुए फौरन वापस चेन्नई आने के लिए कहता है। प्रशांत कहने लगता है सर मुझे आने में तो 4-5 दिन लग जाएंगे। यह सुनने के बाद कुमार को शक होने लगता है। प्रशांत और विघ्नेश से कहने लगता है कि तुम दोनों फौरन ये बताओ कि आप फिलहाल प्रशांत कौन सा कलर का शर्ट पहना हुआ है। ये सुनने के बाद प्रशांत घबरा जाता है, फौरन अपने फोन को स्विच ऑफ कर लेता है। मतलब उस वक्त एक्चुअली प्रशांत विघ्नेश के पास नहीं था, मतलब कोचिन में नहीं था, प्रशांत तो चेन्नई में ही होता है। विघ्नेश ने कॉन्फ्रेंस के जरिए से कुमार से बात करवाया था। उसके बाद कुमार प्रशांत का फोन नंबर ट्रैक करके उसका एड्रेस पता कर लेता है। प्रशांत और उसका एक और फ्रेंड उसी छत के ऊपर होते हैं। कुमार पूछने लगता है कि तुमने मुझसे झूठ क्यों कहा, तुम तो चेन्नई में ही हो। प्रशांत कहने लगता है सर मुझे आज सुबह ही यल के बारे में पता चला, यल मर चुकी है। मैंने सोचा कि पुलिस वाले ढूंढते हुए मुझ तक भी आ जाएंगे, इसलिए मैंने ये नाटक किया। कुमार पूछने लगता है तो तुमने यल का कत्ल कर दिया। प्रशांत कहने लगता है नहीं सर, मैं उसे क्यों मारूंगा, मैं तो उससे प्यार करता था। इस तरह से सीन फ्लैशबैक में जाता है। दिसंबर 2013, मतलब कॉलेज डेज की बात। एक दिन जब ईएल अपने पेपर्स लेकर सीढ़ियां उतर रही थी, प्रशांत से टक्कर हो जाती है। ईएल के सारे पेपर्स नीचे गिर जाते हैं। प्रशांत उन सारे पेपर्स को समेट के ईएल को देता है, लेकिन उनमें से एक पेपर बच जाता है। एक्चुअली उस वक्त ईएल का नाम होता है किरूबा। प्रशांत को पहली नजर में ही प्यार हो जाता है। कॉलेज खत्म होने के बाद प्रशांत ईएल को रोक लेता है और ईएल का जो मिसिंग पेपर होता है उस पेपर को ईएल को लौटा देता है। एक्चुअली ईएल को कॉलेज डे से ही स्टोरीज लिखने का बहुत शौक था। प्रशांत ईएल की कहानी को पढ़कर इसकी कहानी की तारीफ करने लगता है। ईएल ने अपनी कहानी में एक छोटी बच्ची की कहानी को लिखा होता है कि एक 12 साल की बच्ची एक लड़के से प्यार करती थी, उससे बात करने की विश करती थी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। खैर दूसरे दिन से प्रशांत हर रोज ईएल के सामने आता रहता है, उसे हाय हेलो बोलता रहता है, मतलब उससे बात करने की कोशिश करते रहता है। और उसी तरह ईएल का फोन नंबर हासिल करके उसको बाहर बुलाता है कुछ कॉफी वॉफी के लिए। ईएल मना कर देती है। वन फाइन डे प्रशांत ईएल के सामने आकर अपना लव प्रपोज कर देता है। ईएल प्रशांत से कहने लगती है कि मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकती क्योंकि मैं ऑलरेडी किसी के रिलेशनशिप में हूँ। सो उस दिन से प्रशांत ईएल को तंग नहीं किया। खैर एजुकेशन खत्म होने के बाद वन फाइन डे जब प्रशांत कोरियर देने के लिए किसी के घर जाता है, वो घर और किसी का नहीं ईएल का होता है। प्रशांत ईएल को देखकर शौक में रह जाता है। उसी तरह ईएल भी। ईएल प्रशांत को अपने घर में बुलाती है। प्रशांत पूछने लगता है कि तुमने अपना नाम क्यों बदल दिया। ईएल बताने लगती है कि ये मेरा पेन नेम है, मतलब ऑथर टाइप नेम। इसी बात में प्रशांत ईएल के बीएफ के बारे में पूछता है। ईएल बताने लगती है कि प्रशांत एक्चुअली उस दिन मैं तुमसे झूठ कहा, मेरा कोई बीएफ नहीं। उस वक्त तुम मुझे कुछ ज्यादा ही तंग कर रहे थे, तुमसे छुटकारा पाने के लिए मैंने तुमसे झूठ कहा। खैर प्रशांत कुरियर देकर वहां से चला जाता है। उसके बाद ईएल अपने फोन से प्रशांत का नंबर अनब्लॉक करती है। रात होने के बाद प्रशांत से चाट वाट करने लगती है। उसी तरह प्रशांत को कॉल करके उससे बात भी करने लगती है। एक्चुअली इन सारे दिनों में प्रशांत ईएल की हर एक बुक को पढ़ा होता है। दोबारा प्रशांत उसकी कहानियों की तारीफ करने लगता है कि सच में तुम बहुत बड़ी राइटर बनोगी। इस तरह से धीरे धीरे इनकी मुलाकातें बढ़ने लगती है। इन दोनों में प्यार होता है। ये दोनों एक दूसरे में बहुत खुश होते हैं। एक दिन सडनली ईएल का फोन स्विच ऑफ हो जाता है। ऑलमोस्ट 2 दिन तक ईएल का कोई अता पता नहीं होता। प्रशांत कॉल पे कॉल करता रहता है, ईएल के साइड से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं होता। 2 दिन बाद रात में प्रशांत ईएल के घर जाता है। उस वक्त ईएल अपने घर में नहीं होती।
वो दोबारा ईएल को कॉल करता है, उससे पूछने लगता है कि 2 दिन तक कहाँ थी तुम। ईएल बताने लगती है, अरे प्रशांत मैंने तुमको बताया था ना, मैं एक नई बुक पर काम कर रही हूँ, उसी के लिए मैं फील्ड वर्क कर रही हूँ। और उसी तरह हम यहाँ पर ये देखते हैं कि फिलहाल ईएल किसी के कार में बैठी है। खैर इसके बावजूद भी प्रशांत ईएल के घर के पास ईएल का वेट करते रहता है। तभी प्रशांत की नज़र एक खिड़की पर पड़ती है। ईएल के घर में कुछ पेपर्स रखे होते हैं। प्रशांत उन पेपर्स को लेकर कहानियों को पढ़ने लगता है। इन कहानियों को पढ़ने के बाद प्रशांत को ये बात पता चलती है कि ईएल कुछ एरोटिक नॉवेल्स लिख रही है और वो भी अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से। दूसरी तरफ हम ईएल को भी देखते हैं जो शायद कार में किसी के साथ कांड करके बाहर आती है। थोड़ी देर बाद ईएल वापस अपने घर आती है। ऑफकोर्स वहां पर प्रशांत होता है। प्रशांत उन सारे पेपर्स को लेकर ईएल के मुंह पे फेंकता है और पूछने लगता है, यह है तुम्हारा फील्ड वर्क, बाहर जाकर स्ट्रेंजर्स के साथ सेक्स करना यह है तुम्हारा काम। ईएल कहने लगती है कि Prashant, I love erotic novels, इसके लिए मुझे फील्ड वर्क करना जरूरी है और मेरी सोच को समझना तुम्हारी बस की बात नहीं, इतनी मेच्योर नहीं हो तुम। But I love you Prashant, हमारी लाइफ में सेक्स और लव दोनों अलग अलग चीजें हैं। अब प्रशांत को तो ईएल की बातें सर के ऊपर ही निकल जाती है। प्रशांत ईएल को एक होर समझकर उसके साथ ब्रेकअप कर देता है। इस तरह से प्रशांत जो कुछ भी हुआ वो पुलिस वालों को बताता है। उसके बाद प्रशांत रोते हुए अपने फ्रेंड से कहने लगता है कि काश मैं ईएल से मुलाकात नहीं किया होता तो आज ईएल जिंदा होती, मेरी वजह से ही ईएल की मौत हुई। ऐसा कहते हुए प्रशांत टेरेस के ऊपर से नीचे जंप लगाकर सुसाइड कर लेता है। कुमार फौरन प्रशांत को हॉस्पिटल ले जाने लगते हैं। उसके बाद कुमार मनी ट्रांसफर ऑफिस जाता है ये पता करने के लिए कि अशोक को किसने पैसे भेजा। वो बंदा कहने लगता है, सर ये बताना मुश्किल है क्योंकि बड़े बड़े अमाउंट्स हवाला के जरिए से ट्रांसफर होते हैं और ज्यादातर मिनिस्टर्स यही काम तो करते हैं। उसके बाद कुमार एक पब्लिशिंग ऑफिस को जाता है जहां से ईएल अपने बुक्स को छपवाती है। मतलब ईएल तो रियल लाइफ के इंसिडेंट्स को ही अपनी किताबों में लिखती है। सो कुमार ये समझने लगता है कि शायद ईएल के आखिरी बुक में इसके मर्डर का कोई राज छुपा होगा। वहां जाने के बाद कुमार को ये बात पता चलती है कि रिसेंटली ईएल ने एक किताब लिखी थी, लेकिन ईएल ने एक ही प्रिंट छापने के लिए कहा और उसी तरह एक एड्रेस पर सेंड करने के लिए कहा। हमने उसी तरह से कर दिया। कुमार उस पब्लिशर के पास से उस एड्रेस को ले लेता है। उस एड्रेस को देखने के बाद कुमार को ये बात पता चलती है कि वो एड्रेस और किसी का नहीं, खुद कुमार का होता है। ये देखने के बाद कुमार शौक में रह जाता है। कुमार फौरन अपने घर को दौड़ने लगता है। मतलब पहले सीन में आपने गौर किया था ना कि कुमार को सुबह सुबह एक कुरियर आया था। वो कुरियर और कुछ नहीं, ये बुक होती है और इस बुक का नाम होता है the last page. जब कुमार लास्ट पेज को ओपन करता है वो पेज तो खाली होता है, फटा होता है। खैर दूसरे सीन में हमको ये दिखाया जाता है कि मूवी की स्टार्टिंग में ईएल ने किसी को वॉइस मैसेज सेंड किया था, वो और किसी को नहीं जेनिफर को होता है। प्रेजेंट पर कुमार जेनिफर को ईएल की बुक देकर कहने लगता है कि तुम इस किताब को बहुत ही डिटेल से स्टडी करो, और किसी तरह की क्लू मिले तो फौरन मुझे इन्फॉर्म करो। वहीं दूसरी तरफ पुलिस वाले मिथुन की गर्लफ्रेंड याशनी को फॉलो करते रहते हैं। याशनी यही बात मिथुन को कॉल करके बताती है कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। इस तरफ कुमार अपने कांस्टेबल से ये कहने लगता है, मैंने कहा था ना कि उस लड़की के कॉल हिस्ट्री, व्हाट्सएप, फेसबुक सारे के सारे डिटेल्स चेक करने के लिए, क्या तुमने चेक किया? कांस्टेबल कहने लगता है, सर वो तो जेनिफर ने चेक किया था और उसने कहा सारा मामला क्लियर है। सो बाद में हमको ये दिखाया जाता है कि कुमार क्राइम स्पॉट पर आने से पहले जेनिफर वहां पहुंच गई थी। जेनिफर ईएल का फोन लेकर उस वॉइस मैसेज को डिलीट करती है और उसी तरह ईएल के फोन में अपने नंबर को भी, अपनी कॉल हिस्ट्री को भी। और जब कुमार आता है, बहुत ही मासूम बनकर जेनिफर कुमार के पास आती है, ईएल का फोन देती है। प्रेजेंट पर मिथुन चीखते चिल्लाते हुए कुमार के पास आता है और कुमार से कहने लगता है कि आप लोग याशनी को क्यों फॉलो कर रहे हो, याशनी का इसमें कोई लेना देना नहीं है। अब कुमार को भी गुस्सा आता है, उसे डांटने लगता है कि तुम मुझे बताओगे कि किसे इन्वेस्टिगेशन करना है किसे नहीं, तुम जाओ पहले यहाँ से। उसके बाद कुमार जेनिफर को बुलाकर पूछने लगता है, क्या तुमने वो किताब पढ़ी, कुछ क्लू मिला? जेनिफर बताने लगती है, नहीं सर, इसमें ऐसा कुछ क्लू नहीं है। कुमार गुस्से में आकर कहने लगता है, अगर इस किताब में कुछ क्लू नहीं है तो वो लड़की मुझे इस किताब को क्यों भेजेगी, कुछ ना कुछ होगा, गौर से देखो। खैर उसके बाद कुमार अपनी बेटी की एडमिशन करवाने के लिए किसी स्कूल जाता है। इस तरफ जब जेनिफर उस किताब को पढ़ रही होती है, एक अननोन नंबर से इसको मैसेज आता है कि मुझे तुम्हारे सीक्रेट्स के बारे में पता है, तुम फौरन मुझसे मिलने के लिए पालीमार होटल आओ। जेनिफर उस बंदे से मिलने के लिए होटल जाती है। थोड़ी देर बाद वो बंदा जेनिफर से मिलने के लिए आता है। वो बंदा और कोई नहीं, कुमार होता है। और जेनिफर से पूछने लगता है, बताओ जेनिफर, तुमने ईला का कत्ल क्यों किया? पहले से ही तुम इस केस को लेकर बहुत एक्साइटेड थी कि कब कब ये केस क्लोज होगा। और उसी तरह मैंने तुम्हारे बैकग्राउंड के बारे में भी चेक किया। बचपन में तुम और ईला एक ही ऑर्फनेज में थे ना, वहाँ पर तुम दोनों के बीच कुछ झगड़ा हुआ, तुम उस ऑर्फनेज से निकल गई, वहीं से तुम्हारा ये रिवेंज ड्रामा स्टार्ट हुआ। ऐसा कहते हुए कुमार जेनिफर को पुलिस स्टेशन ले जाने लगता है। रास्ते में कांस्टेबल कुमार से कहने लगता है, सर मुझे लगता है जेनिफर कातिल नहीं है, आप ही सोचिए, मनी ट्रांसफर के ऑफिस में जेनिफर भी थी। अगर जेनिफर असली कातिल थी, वो मनी ट्रांसफर वाला बंदा जेनिफर को पहचान लेता था। सो कुमार को भी इस बात का एहसास होता है। जेनिफर को पुलिस स्टेशन ले जाने के बजाय किसी दूसरी जगह पर लाता है। जेनिफर कहने लगती है कि सर एक्चुअली मैं खुद अपने बारे में आपको बताने वाली थी। हाँ, ऑर्फनेज में हम दोनों के बीच लड़ाई हुई थी, काफी सालों तक हम दोनों के बीच बातचीत नहीं चली थी। एक दिन ईला ने मुझे अपना वॉइस मैसेज सेंड किया। ये मैसेज देखने के बाद मैंने सोचा ईला से जा मिलूंगी। बहुत वेट करने के बावजूद भी ईला अपने घर नहीं आई। दूसरे दिन सुबह जब मैं ईला के घर गई, वहाँ पर ईला की लाश थी और सच में मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं कि ईला को किसने मारा। इसीलिए मैं रिकमेंडेशन के जरिए से इस केस में इन्वॉल्व हुई ताकि मैं भी ईला के असली कातिल को पकड़ पाऊं। ये सुनने के बाद कुमार जेनिफर की बातों पर यकीन कर लेता है। उसके बाद कुमार स्टार्टिंग से इस केस का ओवरव्यू करने लगता है। सारे केस में अभी भी कुछ सवालों के जवाब बाकी है कि कौन है वो बंदा यूएस डॉलर से अशोक को पैसे सेंड किया। और भी ऐसे कुछ सवाल है जिसका जवाब सिर्फ प्रशांत ही दे सकता है, लेकिन अब प्रशांत फिलहाल हॉस्पिटल में है, शायद कोमा में। तभी मिथुन प्रशांत को देखने के लिए हॉस्पिटल आता है। जब मिथुन प्रशांत को देखकर वहां से जा रहा होता है, उसी वक्त कुमार और उसकी टीम भी वहां पर आ रही होती है। कुमार मिथुन को देखकर पहचान लेता है। जब मिथुन भागने ही वाला होता है, कुमार मिथुन को पकड़ लेता है। मिथुन कहने लगता है कि मैं इला से बहुत प्यार करता था, इला भी मुझसे बहुत प्यार करती थी। हालांकि मेरा प्यार करने का तरीका कुछ अलग था, मैंने इला को बहुत हर्ट भी किया था, लेकिन बीच में ये प्रशांत आ गया। उसके बाद कुमार ये अंदाजा लगाने लगता है कि मिथुन ने इला को कैसे मारा। अब मिथुन की माँ यूएस में रहती है। मिथुन ने अपनी माँ से कुछ पैसे मंगवाया और वो पैसे डायरेक्ट अशोक के अकाउंट में डलवा दी। अब आपको याद है ना कि अशोक को एक पार्सल आया था। मिथुन ने वो पार्सल कर कर उसकी रिसिप्ट अपने घर में ही रख ली। सर्चिंग के दौरान पुलिस वालों को ये रिसिप्ट मिली। इसी रिसिप्ट के जरिए से पुलिस वाले मिथुन तक पहुंचे, मिथुन को गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद सीन कुछ दिनों बाद शिफ्ट होता है। एक दिन जब कुमार अपनी बेटी को किताब में कुछ पढ़ा रहा होता है, तभी कुमार को इला के बुक के बारे में याद आता है। कुमार फौरन उस किताब को लेकर आखिरी पेज को ओपन करता है। वहाँ पर कुछ कोट्स लिखे होते हैं और उसी तरह उस किताब के नीचे एक ईमेल भी होता है। और एक्चुअली मूवी की स्टार्टिंग में कुमार ने अपने जीमेल को ओपन किया था। वहाँ पर इला की तरफ से एक मेल आया था। उस मेल में ये लिखा होता है, it's me, sorry stranger. अब यहाँ पर इस कहानी का असली सस्पेंस रिवील होता है। एक्चुअली इला एक बहुत बड़ी राइटर बनना चाहती है। इसके नजरिए में सेक्स अलग है, लव अलग है। लव दिल का मामला है, लेकिन सेक्स फिजिकल नीड है, जैसे खाना पीना। इला अपनी फिजिकल नीड्स को कुछ अलग ही तरीके से पूरा करती रहती है। लेकिन एक दिन ये बात प्रशांत ने जान ली। इला प्रशांत को समझाने के लिए दोबारा उसके पास आई थी, लेकिन प्रशांत इसकी बातों को समझ नहीं पाया। और एक्चुअली उस वक्त इला की जिंदगी में ऑलरेडी मिथुन था। मिथुन भी इला के जैसा ब्रॉड माइंडेड था। मिथुन किसी और से प्यार करता था, लेकिन कांड इला से ही करता था, और वो भी एक हैवानियत जैसा सेक्स। पहले तो इला को मिथुन का ये दीवानापन बहुत पसंद आने लगा, लेकिन धीरे धीरे मिथुन का हाइप बढ़ने लगा, वो जानवरों जैसा बर्ताव करने लगा। इसलिए एक दिन इला ने डिसाइड कर लिया कि यह मर जाएगी, लेकिन इसके पास उतनी हिम्मत नहीं थी। सो इला ने ये डिसाइड कर लिया कि प्रशांत और मिथुन को एक सबक सिखाएगी। एक दिन इला किसी हॉस्पिटल में अशोक को देखा रोते हुए, उसको फॉलो किया, उसकी प्रॉब्लम को पहचान लिया। उसके बाद एक रात इला मिथुन का फोन लेकर उसकी माँ को मैसेज किया कि इसको कुछ पैसे चाहिए। जब पैसे इंडिया को ट्रांसफर हुए, इला ने ही खुद जाकर उन पैसों को कलेक्ट कर लिया। उसके बाद अशोक को कोरियर किया और वो रिसिप्ट मिथुन के पास छोड़ दिया ताकि मिथुन पर शक आए। उसके बाद प्लान के हिसाब से एक रात अशोक इला के घर आया, बहाना बनाकर इला का गला घोट के उसे मार दिया।
मतलब ईला ने ही अपने खुद की सुपारी दी होती है। दूसरे दिन प्रशांत ईला का हालचाल पूछने के लिए जब उसके घर आया तब तक ईला मर चुकी होती है। अब मिथुन ये समझ रहा था कि ईला प्रशांत की वजह से मर गई। मिथुन हॉस्पिटल जाकर प्रशांत को मार दिया। खैर दूसरे सीन में एक टीनेज लड़के को दिखाया जाता है। फिलहाल इस टीनेज लड़के को एक पार्सल आता है। जब ये लड़का उस पार्सल को ओपन करता है तो उसमें एक फोन होता है। और यहाँ पर मैं आपको ये बात बता दूं कि ये टीनेज लड़का और कोई नहीं कुमार था। और अभी भी कुमार स्मार्टफोन यूज करने के बजाय इसी फोन को यूज कर रहा होता है। और ये फोन किसने गिफ्ट दिया था? ईला ने। इस तरह से ये मूवी यहाँ पर दी एंड होती है। खैर मुझे पता है कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा। फाइनली इस मूवी का ओवरव्यू बताता हूँ, सुनिए। बचपन में ईला और जेनिफर ये दोनों ऑर्फनेज में रहते थे। ईला ने एक लड़के को पसंद किया। वो लड़का और कोई नहीं कुमार था। ईला ने फादर के पास 5000 रुपये पैसे चुराकर उन पैसों से एक फोन खरीदा। वो फोन कुमार को गिफ्ट दिया। ये बात जेनिफर जान के ईला को छोड़ दिया। और एक्चुअली यही कहानियाँ ईला अपनी किताबों में लिखती थी, मतलब रियल इवेंट्स, अपने खुद पर बीती हुई कहानियाँ। खैर कॉलेज खत्म होने के बाद ईला को इरोटिक्स नॉवेल्स लिखने का शौक आया। सो ईला स्ट्रेंजर्स से मिलकर उनके साथ काम करके ऐसे नॉवेल्स लिखा करती थी। इसी दरमियान में मिथुन इसे मिला। हर रोज रात मिथुन ईला के पास आता था, लेकिन देखते ही देखते मिथुन का दीवानापन बढ़ने लगा, जानवरों जैसी हरकतें करने लगा। इसी दरमियान में प्रशांत ईला से मिला। इन दोनों में सच्चा प्यार हुआ। वन फाइन डे प्रशांत को ईला की असली सच्चाई पता चल गई, उसे नफरत करने लगा। ईला बार बार प्रशांत के पास जाकर अपने थॉट्स को शेयर करने लगी, लेकिन प्रशांत को इसकी बातें कुछ भी समझ में नहीं आई। लेकिन ईला को प्यार चाहिए था और ऊपर से सेक्स भी। अब यहाँ पर देखिए, ईला की जिंदगी में अब दो कांटे हैं। एक है मिथुन जो हर वक्त इसको सताता रहा, दूसरा है प्रशांत जो इसको छोड़ के चला गया, इसको समझ नहीं पाया। सो इसलिए ईला इन दोनों को सबक सिखाने के लिए आपने खुद की सुपारी ली। फाइनली वो जेनिफर को एक वॉइस मैसेज सेंड किया। उसके बाद आगे की कहानी क्या है आपको पता है। और कोई सवाल हो तो कमेंट कर लेना, शायद कुछ पॉइंट्स मिस हो चुके होंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक take care, bye bye, see you soon.